हेलो एवरीवन, आज की वीडियो में हम वैद्युत द्विध्रुव के विषय में बात करेंगे। विद्युत द्विध्रुव क्या है? वैद्युत द्विध्रुव को अगर हम समझें तो विद्युत द्विध्रुव एक सिस्टम है दो चार्ज का, या ये कहें दो आवेशों का एक सिस्टम है। जब हमारे पास दो चार्ज कुछ डिस्टेंस पर, ये मान लेते हैं कि एक चार्ज ये है और दूसरा चार्ज ये है, जब ये दो चार्ज सेम मैग्नीट्यूड के यानी कि समान परिमाण के लेकिन विपरीत, एक नेगेटिव और एक पॉजिटिव, और कुछ डिस्टेंस पर रखे होते हैं। यहाँ जब दो चार्ज बहुत कम दूरी पर, ये जो डिस्टेंस है बहुत कम दूरी पर अगर रखे जाते हैं तो उसे हम, उस पूरे सिस्टम को हम बोलते हैं वैद्युत द्विध्रुव। लेकिन ऐसा नहीं है कि दो चार्ज अगर रख दिए विपरीत हैं, परिमाण में समान है, तो हमेशा ही वो वैद्युत द्विध्रुव होगा। इस पे भी हम चर्चा करेंगे। तो फिलहाल हम लिख देते हैं जब जब दो विपरीत तथा परिमाण में समान समान आवेश आवेश कुछ अल्प दूरी पर, या सीधा लिख देते हैं अल्प दूरी पर, अल्प दूरी पर स्थित हों हों तो निकाय यानी कि सिस्टम, निकाय, ये निकाय जो बना, ये निकाय वैद्युत द्विध्रुव द्विध्रुव कहलाता है।
यानी कि electric dipole, यानी कि दो चार्ज जब पास-पास रखे होते हैं बहुत कम दूरी पर, कंडीशन ये है कि दोनों का परिमाण सेम होना चाहिए, मैग्नीट्यूड सेम हो और विपरीत हो, एक पॉजिटिव एक नेगेटिव। तो इस एक सिस्टम को हम क्या बोलेंगे, वैद्युत द्विध्रुव या electric dipole. अब जो दोनों आवेशों का मध्य बिंदु है, यहीं पे लिखता हूं, दोनों आवेशों का आवेशों का मध्य बिंदु, मध्य बिंदु ये मान लेते हैं, मध्य बिंदु द्विध्रुव का का केंद्र कहलाता है। अगर दो चार्ज हैं हमारे पास, माना ये दो चार्ज हैं, दो आवेश, आवेश माइनस क्यू व प्लस क्यू, अल्प दूरी दूरी 2a मान लिया हमने कि 2a distance है, यानी कि जो ये डिस्टेंस है पूरी यहाँ से ये, ये हमने 2a अगर हम इसे कह देते हैं तो जो अल्प दूरी 2a पर स्थित है, स्थित हैं, तो इस सिस्टम को हम वैद्युत द्विध्रुव कहेंगे। और अगर ये 2a distance पर स्थित है, अब ये 2a क्यों माना गया, इस डिस्टेंस को हम ए भी तो नाम दे सकते थे, लेकिन जब हम आगे की गणना करेंगे तो जैसे हम वैद्युत द्विध्रुव पर काम करेंगे तो मोस्टली डिस्टेंस जो है यहाँ से काउंट की जाएंगी। तो यहाँ से ये डिस्टेंस जब काउंट करेंगे, अगर हम इसे ए लेते तो ए बाई टू लिखना पड़ता, A by two, A by two. अभी हम सिंपल ए और ए, यानी कि आगे की गणना करना करने में इसका, इसका हमें लाभ जरूर मिलेगा। तो टू ए पर स्थित हो तो हैं द्विध्रुव की, की दिशा जो होगी माइनस क्यू से प्लस क्यू की ओर होती है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और अगर हम अब इसके एग्जाम्पल की बात करें तो जो इसके एग्जाम्पल हैं, एग्जाम्पल में हम कुछ नाम दे सकते हैं, जैसे एच सी एल है या एच टू ओ है, H C L, H two O, C L two, ये सब इसके क्या होंगे, वैद्युत द्विध्रुव के एग्जाम्पल हैं। H C L, H two O, O two, तो ये सब वैद्युत द्विध्रुव के एग्जाम्पल हुए। अगर हम वैद्युत द्विध्रुव के में बात करें वैद्युत द्विध्रुव आघूर्ण की, तो वैद्युत द्विध्रुव आघूर्ण जो होता है, वैद्युत द्विध्रुव आघूर्ण, इसे P से लिखेंगे, स्मॉल p है, P ये एक सदिश राशि है, और P is equal to जो होगा, यानी कि वैद्युत द्विध्रुव का जो आघूर्ण है, किसी एक आवेश का परिमाण लें आप और उसका जो मल्टीप्लाई है इनके बीच का डिस्टेंस 2a, इससे हम ज्ञात कर सकते हैं। ये एक सदिश राशि है और इसकी जो डायरेक्शन है, द्विध्रुव की दिशा माइनस क्यू से प्लस क्यू, तो इसकी जो दिशा है वो हम पी कैप इसकी डायरेक्शन से शो करते हैं। तो इसकी भी दिशा माइनस क्यू से प्लस क्यू, इसकी दिशा ये यूनिट वेक्टर दिखा रहा है। तो वैद्युत द्विध्रुव का जो आघूर्ण होगा वो कुछ इस प्रकार से निकाला जाएगा कि किसी एक परिमाण और दोनों आवेशों का एक परिमाण लेंगे और उनके बीच का डिस्टेंस, उसका जो मल्टीप्लिकेशन होगा उसे हम वैद्युत द्विध्रुव का आघूर्ण कहेंगे। अब वैद्युत द्विध्रुव आघूर्ण में क्या है कि आवेश, जो नेट आवेश है, इसमें नेट आवेश, नेट चार्ज लिख देता हूं, जीरो होता है, नेट चार्ज जीरो होता है, बट लेकिन इसमें E not is equal to zero, इसमें ई जीरो नहीं होता। मतलब ऐसा नहीं है कि इनका चार्ज अगर जीरो है, नेट चार्ज जीरो है, क्योंकि plus Q minus Q net charge zero हो जाएगा इस सिस्टम का, लेकिन वैद्युत क्षेत्र इसका होगा, क्योंकि वैद्युत क्षेत्र जब हम अलग-अलग चार्ज के कारण निकालते हैं और जब नेट चार्ज निकाल, नेट नेट इलेक्ट्रिक फील्ड यानी कि कुल वैद्युत क्षेत्र जब निकालते हैं अलग-अलग आवेशों के कारण और कुल जब निकालेंगे तो उसमें कुछ ना कुछ वैद्युत क्षेत्र आ जाता है। अणुओं में वैद्युत क्षेत्र, वैद्युत द्विध्रुव होगा, लेकिन जो परमाणु होगा वो परमाणु वैद्युत द्विध्रुव नहीं होता। लेकिन अगर हम उस परमाणु को वैद्युत क्षेत्र में रख देते हैं, और क्योंकि परमाणु में जो होते हैं धनावेश यानी कि नेगेटिव और पॉजिटिव चार्ज, वो सब एक जगह पे एक संकेंद्रित होते हैं, मतलब कॉन्सेंट्रिक बोलेंगे, संकेंद्रित होते हैं। तो उन दोनों को जब वैद्युत, जब उसे किसी परमाणु को वैद्युत क्षेत्र में रखते हैं तो वो क्या करते हैं, दोनों अलग-अलग हो जाते हैं। इसका मतलब उसमें एक आघूर्ण आ जाता है। तो वैद्युत क्षेत्र में रखने पर परमाणु वैद्युत द्विध्रुव बन जाते हैं, लेकिन अणु वैद्युत द्विध्रुव होते ही हैं। अभी वैद्युत द्विध्रुव आघूर्ण, ये हमने इसके बारे में चर्चा की। अगर हम बात करें, एक होता है बिंदु द्विध्रुव, बिंदु द्विध्रुव, बिंदु द्विध्रुव किसे बोलेंगे हम? क्योंकि अगर मैं इसके मैग्नीट्यूड की बात करूं, P is equal to Q into two A है। जब टू ए जो होगा वो टेंस टू जीरो, मतलब टू ए को बहुत छोटा करते जाएं तो पी क्यू जो होगा टेंस टू इन्फिनिटी की ओर होगा, मतलब क्यू बढ़ता चलेगा, जिससे कि अगर ये करते हैं तो पी जो होगा ना आपका वो क्या रहेगा, पी ये जो क्वांटिटी है वो कांस्टेंट रहेगी। तो इसे कांस्टेंट रखने के लिए अगर ये कम करते जा रहे हैं तो ये उसी रेशो में बढ़ जाएगा, पर पी कांस्टेंट रहेगा। जब <clears throat> टू ए बहुत छोटा हो, बहुत कम हो, तो उस केस में हम आघूर्ण को क्या बोलते हैं, बिंदु द्विध्रुव बोलते हैं। मतलब उस समय हम द्विध्रुव को क्या बोलेंगे, बिंदु द्विध्रुव। अब चूंकि मैंने स्टार्टिंग में बताया था कि क्या दो आवेश अगर पास-पास रखे हैं तो और कम दूरी पर भी रखे हैं तो क्या हमें हमेशा वैद्युत द्विध्रुव बनाएंगे? तो उसके लिए अगर हम थोड़ी सी चर्चा करें, एक आवेश के कारण जो आवेश, एक आवेश के कारण, बिंदु आवेश के कारण जो इलेक्ट्रिक फील्ड होता है E proportional one upon R square, यानी कि आर स्क्वायर की फॉर्म में वो कम होता जाता है। अर्थात जैसे यहाँ कोई चार्ज है और अगर इससे हम यहाँ यहाँ अगर इलेक्ट्रिक फील्ड निकालते हैं, विद्युत क्षेत्र निकालते हैं, तो वो आर स्क्वायर की पावर में कम होता चला जाता है, दूरी बढ़ने पर वो कम होगा आर स्क्वायर के अकॉर्डिंग। लेकिन अगर हमें इन्हें चेक करना है कि ये वैद्युत द्विध्रुव है या नहीं, अगर कह दिया तो ठीक है, अगर नहीं है और चेक करने के लिए बोल दिया जाए तो जो इसके लिए वैद्युत क्षेत्र होगा वो E proportional one upon R cube, मतलब और तेजी से घटेगा। मतलब अगर इसके कारण यहाँ आर स्क्वायर की फॉर्म में कम हो रहा था तो यहाँ वन अपॉन आर क्यूब की फॉर्म में कम होगा, तो तब हम कहेंगे कि ये वैद्युत द्विध्रुव है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, इस चार्ज के कारण इलेक्ट्रिक फील्ड निकाल लेंगे। फॉर एग्जाम्पल मैं मान लेता हूँ ई वन, इसके कारण निकाल लेंगे ई टू, और फिर इन दोनों का नेट ई फाइंड करेंगे। और अगर नेट ई इसका कुल वैद्युत द्विध्रुव, सॉरी कुल वैद्युत क्षेत्र इस फॉर्म का होता है E proportional one upon R cube, यानी कि ई अगर आर क्यूब की फॉर्म में कम होता जाता है तो तब हम कहेंगे कि ये वैद्युत द्विध्रुव है। लेकिन अभी हम आगे जो पढ़ेंगे, एक वैद्युत द्विध्रुव हमें दिया हुआ होगा और उस वैद्युत द्विध्रुव के कारण अक्षीय, निरक्षीय या किसी भी स्थिति में, जैसे हम, हमने एक चार्ज के कारण, एकल चार्ज के कारण ये फॉर्मूला पढ़ा था, इसे मैं पूरा लिख देता हूँ, E is equal to one upon four pi epsilon naught Q upon R square, एक चार्ज के कारण था ये। तो ऐसे ही हम वैद्युत द्विध्रुव के कारण अक्षीय निरक्षीय स्थिति में, या यानी कि ये कह दिया जाए कि ये वैद्युत द्विध्रुव है और इससे कुछ डिस्टेंस पर, फॉर एग्जांपल यहाँ आपसे वैद्युत द्विध्रुव पूछ लिया जाए, सॉरी वैद्युत क्षेत्र पूछ लिया जाए, तो आप इसके कारण अलग निकालेंगे, इसके कारण निकालेंगे और उसका सदिश योग, क्योंकि ई वन और ई टू सदिश राशियां तो उनका सदिश योग करके जैसा भी होगा सदिश वो देखेंगे। तो फिलहाल जो इम्पोर्टेंट है वो वैद्युत द्विध्रुव क्या है, एक सिस्टम है, दो चार्ज पास पास रखे हैं और उनका जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो आर क्यूब की फॉर्म में कम होता है, और इसका जो आघूर्ण होता है P बराबर Q इंटू ट्वेल्व होता है। और इसकी जो P की दिशा है, अगर मैं यहाँ पे P की दिशा बनाना चाहूँ तो जो P होगा वो आपका P कैप इस डायरेक्शन में होगा, आपका P कैप मतलब एकांक सदिश जो है आप ये होगा, P की जो डायरेक्शन होगी ये होगी, चलो P लिख देते हैं इसे, जो P की डायरेक्शन होगी वो ये है, ये P है। P की डायरेक्शन माइनस क्यू से प्लस क्यू की ओर होती है और इसके लिए नेट चार्ज जीरो है बट ई जीरो नहीं है, क्योंकि जब हम अलग-अलग चार्ज के कारण ई निकालेंगे और उसका नेट निकालेंगे तो उसमें कोई ना कोई वैद्युत क्षेत्र बचता है। उसके बाद बिंदु द्विध्रुव, इनकी डिस्टेंस को कम करते जाएं और क्यू बढ़ाते जाएं, एक स्थिति आएगी क्यू टू ए जीरो की ओर होगा और क्यू इन्फिनिटी की ओर होगा, तो तब हम उस केस में ये पी कांस्टेंट रहेगा। पी को अगर कांस्टेंट रखना है, पी को अगर कांस्टेंट रखना है और ये कम करते जाएं तो ये बढ़ता चला जाएगा, तो उस केस में हम क्या बोलते हैं इसे, द्विध्रुव को बिंदु द्विध्रुव कहते हैं। तो फिलहाल इतना ही है इसमें, और नेक्स्ट वीडियो में हम वैद्युत द्विध्रुव के कारण जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो फाइंड करेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।